Craig rules of aromaticity भी हो सकता है, ठीक है। तो चलिए लिखिए इसमें, mainly applicable for compound which are violating Huckel rule of aromaticity. किसके लिए एप्लीकेबल है? Applicable, applicable for compound, compound जो हकल को वायलेट करेगा, compound which are violating Huckel rule of aromaticity, Huckel rule of aromaticity या हकल्स रूल ऑफ Aromaticity, ठीक है। क्रैक्स भी लिख लेना यार, लेकिन किसने कहा क्रैक रूल ऑफ Aromaticity पढ़ना है। Which are violating Huckel rules of aromaticity. What is the Huckel rule of aromaticity? ये आप सभी लोगों को पता है। Usually applicable for polycyclic conjugated hydrocarbon, ठीक है। दूसरी चीज क्या है कि यूजुअली, यूजुअली एप्लीकेबल किसके लिए यूज किया जाता है? polycyclic, polycyclic, ठीक है, एप्लीकेबल फॉर polycyclic, polycyclic पढ़ लिया था ना आप लोगों ने, polycyclic conjugated hydrocarbon, ठीक है, सी एच सी, समझ गए? समझ तो गए होंगे ही। लास्ट क्लास में हम लोगों ने एक कंपाउंड के बारे में बात की थी, आ, ये, ये पॉलीसाइक्लिक के बारे में हम लोग बात कर रहे थे ना। पॉलीसाइक्लिक में इस कंपाउंड के बारे में बात किया था कि नहीं हम लोगों ने? इसमें अगर टोटल नंबर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के बारे में बात करें कि how many numbers of electron participate in conjugation, कितने बॉन्ड हैं? 16। तो अकॉर्डिंग टू हकल रूल ये क्या था? एंटी एरोमेटिक, बट ये पाया गया कि ये एंटी एरोमेटिक नहीं है, एरोमेटिक इन नेचर। इसे पायरीन बोलते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? पायरीन, ठीक है, पायरीन। तो पायरीन का बना लीजिएगा आप लोग, इसका स्ट्रक्चर बना लीजिएगा पहले, ये पायरीन, और उसके बाद लिखना भी है हमें, ठीक है। अकॉर्डिंग टू हकल रूल, चले क्या यहाँ पे लिख रहा हूं मैं, अकॉर्डिंग टू हकल रूल, According to Huckel's rule, Huckel's rule, ठीक है, pyrene, pyrene follow was follows foreign rule, foreign rule of anti aromaticity, foreign rule of anti aromaticity ना, while according to Craig rule, according to Craig, Craig's rule, ये क्या है? एरोमेटिक। इसका एक्सप्लेनेशन दिया इसने, किसने? क्रैग ने, ठीक है। अब ये क्रैग्स रूल अप्लाई कैसे करेंगे, इसमें कितने नंबर्स ऑफ स्टेप इन्वॉल्व होंगे, ठीक है, सही है। तो देखिए steps involve in Craig rules, वहां पे देखा था आपने ना, क्या कौन कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व कर रहे थे? Steps involve in, involve in, involves in, in Craig's rule, Craig's rule कितने स्टेप इन्वॉल्व करेंगे ये देखेंगे, सही है। सर्वप्रथम सबसे पहले क्या करेंगे, हमें जो भी कंपाउंड मिलेगा उसकी एक सेंट्रल पोजीशन को सेलेक्ट करेंगे और उसमें से सी टू एक्सिस पास करेंगे। एक्सिस पास करना जानते हैं कि नहीं? सी टू एक्सिस पास करने का मतलब 180 डिग्री क्या करेंगे, रोटेट करेंगे। तो सबसे पहले आप लिखिएगा क्या, draw two different Kekule structure of selected molecule. क्या सर्वप्रथम draw two different, different Kekule structure of selected molecule, Kekule structure, अरे बापा अरे बापा, केक्यूलो बताना पड़ेगा क्या? हाँ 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 हाँ, Kekule structure of selected molecule. <laughs> Selected molecule, ठीक है। <laughs> सेकेंड पॉइंट क्या है, these two structure must be interconverted converted by C2 axis। इसका मतलब वही बात है जो मैंने आपको पहली बात बोली थी, ठीक है। These two structure, these two structure, structure must be, must be interconverted, interconverted, converted by C2 axis. For example, जैसे देखिए क्या है कि मेरे पास ये मॉलिक्यूल है, ये इसका नाम क्या है, बेंजीन। ये बेंजीन है, हाँ, साइक्लोहेक्सेन। देखिए जैसे इसमें क्या है, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ डबल बॉन्ड। एक और इसका स्ट्रक्चर बनाना है, वो मैं कैसे बनाऊंगा, क्या कर दूंगा, यहीं से सी टू एक्सिस पास कर देता हूं। अभी ये भी बताऊंगा कि कहां से सी टू एक्सिस पास करना है। सी टू एक्सिस पास करने के लिए कंडीशंस क्या होनी चाहिए। सी टू एक्सिस तो ऐसे भी पास कर सकता था, लेकिन मैं यहीं से क्यों पास कर रहा हूं वो अभी डिस्कशन करेंगे। सी टू एक्सिस पास करेंगे, अगर इसे रोटेट करेंगे तो ये वाला डबल बॉन्ड कहाँ चला आएगा, यहाँ पे, और ये वाला भी कहाँ चला जाएगा, यहाँ पे, और ये भी कहाँ चला जाएगा, यहाँ पे। तो यही कहने का मतलब है कि दो केकुले स्ट्रक्चर बनाना है जिस मॉलिक्यूल की आपको Aromaticity आइडेंटिफाई करनी है, और वो केकुले स्ट्रक्चर आपस में सी टू एक्सिस से क्या हो, इंटर कन्वर्टेड हो। जैसे इसी में अगर मैंने क्या किया, सी टू एक्सिस पास किया तो ये बन जाएगा, इसमें किया तो सी टू एक्सिस पास किया तो ये बन जाएगा। सही है, समझ रहे हैं ना? ठीक है, तो ये दोनों स्टेटमेंट का मतलब है, समझ गए? ठीक है, अब सी टू एक्सिस पास कहाँ करेंगे? जो सी टू एक्सिस है वो कम से कम दो sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन से होकर ही जानी चाहिए। सी टू एक्सिस कम से कम दो sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन से होकर ही जानी चाहिए। तो थर्ड पॉइंट आप लिखिएगा, C2 axis must be passed through what? C2 axis must be, must be passed through, passed through, through at least at least two sp2 hybridized carbon, sp2 hybridized या sp2 carbon भी लिख सकते थे इसे, कार्बन या एटम, कार्बन के अलावा कोई भी हो, एटम हो सकता है, ठीक है। ये काम कर लिया। अब ये कार्य करने के बाद करेंगे क्या, स्पिन लेबलिंग। उसके बाद थर्ड पॉइंट क्या करेंगे, fourth point, assign spin labelling. Assign what, spin labelling. कौन सा, अल्फा एंड बीटा। आइए जैसे कैसे, अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, इसे मान लूँ अल्फा कार्बन, इसे क्या मान लूँ बीटा, इसे मान लूँ अल्फा, इसे भी मानूं क्या बीटा, इसे मान लूँ अल्फा और इसे मान लूँ क्या बीटा, ठीक है। जब मैंने सी टू एक्सिस पास किया तो ये तो अल्फा, ये अल्फा तो यहीं पे रहेगा, ये बीटा बीटा आपस में चेंज हो जाए। सपोज इसे बीटा डैश मान लिया, इसे अल्फा डैश मान लिया, मतलब वो एंड आपके समझने के लिए बस खाली कर रहा हूं, ठीक है। सॉरी, यहाँ बीटा रहे, ठीक है। तो यहाँ क्या आ रहा होगा आपका बीटा डैश, और यहाँ क्या आ रहा होगा आपका बीटा, यहाँ क्या आ रहा होगा अल्फा डैश, और यहाँ पे क्या आ रहा होगा आपका अल्फा। ये बस आपको समझाने के लिए है। सी टू एक्सिस पास करने के बाद क्या है, ये असाइन करेंगे इसको क्या, अल्फा बीटा अल्फा बीटा, ठीक है, ठीक है। Then next point, next point क्या है, fifth point, calculate, calculate what, F and G, F and G. F क्या है, एफ, एफ है आपका total number of pair, total number of pair exchange with C two axis, ठीक है। या आप ऐसे कह सकते हो total number of same pair exchange with C two axis, ठीक है। क्या total number of, total number, number of pair exchange with, exchange with what, C two axis, axis.
axis with same spin labeling. What? With same spin labeling, same spin labeling, ठीक है। और G क्या है आपका? Total number of pair exchange with C2 axis with opposite spin labeling. मतलब अल्फा अल्फा से हो रहा है, बीटा बीटा से हो रहा है, उसे क्या बोलेंगे? F। अगर अल्फा बीटा से हो रहा है या बीटा अल्फा से हो रहा है तो उसे क्या बोलेंगे? G। तो यहाँ पे लिख लीजिएगा total number of pair, total number of pair, number of pair, समझ रहे हैं कि नहीं? Exchange with, exchange with C2 axis, C2 axis with opposition of spin labeling, labeling, ठीक है, विद अपोजिट स्पिन लेबलिंग लिख लो आप, या अपोजिशन ऑफ स्पिन लेबलिंग, समझ रहे हो ना? कोई दिक्कत नहीं है ना? समझ गए? जैसे यहाँ पे आइए बात करते हैं, इसमें बीटा बीटा से एक्सचेंज हो रहा है, अल्फा अल्फा से एक्सचेंज हो रहा है, तो यहाँ पे F की वैल्यू क्या होगी? दो, और G की वैल्यू क्या होगी? जीरो। समझ गए? सही है। ये पांचवा स्टेप। छठवां स्टेप क्या होगा आपका? सिक्स। क्या करेंगे? F और G को ऐड कर देंगे, F प्लस G। जब F प्लस G ऐड करोगे तो दो तरह की वैल्यू आ सकती है, एक तो क्या आ सकती है इवन, एक आपकी क्या आ सकती है ऑड। अगर इवन वैल्यू आएगी तो क्या होगा आपका? एरोमैटिक। ऑड आएगी तो क्या होगा आपका? Non aromatic, not aero, anti aromatic नहीं बताएगा ये, ठीक है, समझ रहे हैं? अब यहाँ पे देखिए प्रीवियस कंपाउंड में अगर हम लोग बात करें तो F और G की वैल्यू को जब आप ऐड करोगे तो कितनी आ रही है? टू। टू क्या है? इवन। तो इवन है तो ये क्या है आपका? एरोमेटिक। समझ रहे हैं ना? आसान है ना? Craig rule क्या है? Craig rule एप्लीकेबल है उन कंपाउंड के लिए जो वायलेट करेंगे Huckel rule of aromaticity. Generally polycyclic conjugated hydrocarbons के लिए यूज करते हैं। मैंने जानबूझ के आपको मोनोसाइक्लिक से इसलिए समझा क्योंकि आपकी मुलाकात वैसे कंपाउंड से हो चुकी है।
अब Craig rule के अकॉर्डिंग जो आपका पायरीन कंपाउंड है, जिसको आपने देखा, ये क्या कहते हैं, ये वाला जो कंपाउंड है, क्रैग के अकॉर्डिंग एरोमेटिक है, लेकिन हकल के अकॉर्डिंग क्या है, एंटी एरोमेटिक है, बिकॉज 16 इलेक्ट्रॉन है, फोर एन रूल फॉलो करेगा तो क्या होगा, एंटी एरोमेटिक इन नेचर। अब अगर हम बात करें कि ये अप्लाई कैसे करेंगे, तो उसमें सबसे पहले क्या करना है, आपके सामने जो भी मॉलिक्यूल होगा उसके ऊपर आप सी टू एक्सिस अप्लाई कर देना, ठीक है। सी टू एक्सिस अप्लाई करके दूसरा स्ट्रक्चर बना लेंगे, या ऐसे लिखा हमने draw two different Kekule structure of molecule, these two structure must be interconverted by C two axis. या तो हमें क्या करना है, जो मॉलिक्यूल मिलेगा उसके ऊपर सी टू एक्सिस अप्लाई करके दूसरा स्ट्रक्चर बना लेना है, फिर उसके बाद अल्फा बीटा लेवलिंग कर लेनी है, फिर देखना है कि सी टू एक्सिस अप्लाई करने के बाद एक्सचेंज हो रहा है कि नहीं। अगर सेम, सेम स्पिन लेवलिंग के बीच में एक्सचेंज हो रहा है तो उसे एफ से रिप्रेजेंट करेंगे, ऑड के बीच में हो रहा है तो उसे जी से। एफ और जी को ऐड कर देंगे, एफ और जी को ऐड करने के बाद वैल्यू अगर इवन आएगी तो एरोमेटिक है, अगर ऑड आएगी तो नॉन एरोमेटिक है। आसान है ना? आसान तो है ही, क्यों? तो चले करें क्वेश्चन। क्वेश्चन करेंगे आप लोग, क्वेश्चन करेंगे तो कौन सा कंपाउंड है सबसे पहले, चलिए आइए इस कंपाउंड के बारे में बात करते हैं। अगर आपसे पूछा जाएगा कि ये वाला कंपाउंड एरोमेटिक है या नॉन एरोमेटिक है, तो आप कैसे बताएंगे? इसे आप हकल से नहीं बताएंगे, आप इसे क्रैग से बताएंगे। अब इसमें क्या करेंगे, लेबलिंग कर दें पहले। देखिए पहले क्या कर दें, यहाँ अल्फा कर दें, यहाँ क्या कर दें बीटा, यहाँ अल्फा, यहाँ बीटा, यहाँ अल्फा, यहाँ बीटा, यहाँ अल्फा, यहाँ बीटा, यहाँ अल्फा, यहाँ बीटा, फिर यहाँ पे क्या अल्फा। अरे ये कैसा कंपाउंड है भाई, नॉन अल्टरनेट है, ठीक है। अब इसमें क्या करेंगे, सी टू एक्सिस पास करेंगे। सी टू एक्सिस कहां से पास करेंगे, जहां से एटलीस्ट दो हाइड्रोकार्बन, अरे दो sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन के ऊपर से होके जाए। और सी टू का मतलब है कि आधा आधा बराबर बराबर हो, तो कहां से पास करेंगे, यहां से कर दें, ये रोटेट कर देंगे, रोटेट कर दें सी टू एक्सिस अप्लाई करके। ये, ये डबल बॉन्ड की पोजीशन है, बस आपको समझने के लिए चेंज कर देंगे हम, ठीक है। चलिए आइए ये चीज देखिए मित्रों, दो डबल बॉन्ड की पोजीशन तो कतई नहीं चेंज होंगी, जिधर से जा रहा है क्या आपका सी टू एक्सिस चेंजेस, अरे कुछ ना बदलेगा भाई। <laughs> हाँ क्या बदलेगा, अच्छा तो डबल बंडवा इसमें आ जाएगा। <laughs> हाँ तो एक ही तो है, ये यहाँ आएगा, ये यहाँ आएगा। हाँ? फर्स्ट वाला भी नहीं बदलेगा, ये तो यहीं पे रहेगा, वो तो वहीं रहना है। और लग रहा है सी टू आप लोगों को नहीं आती लगाने, समझ गए हम, आप लोगों को जो है सी टू लगाने नहीं आती। चलिए यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका बीटा, और यहाँ पे क्या आ जाएगा अल्फा, है ना। यहाँ क्या आएगा अल्फा और अल्फा, यहाँ पे क्या आएगा बीटा और बीटा, बीटा और बीटा, यहाँ पे क्या आएगा अल्फा और अल्फा, अल्फा और अल्फा, ठीक है। फिर उसके बाद बीटा, बीटा और बीटा, सही है। यहाँ तो अल्फा रहेगा ही। अब देखिए सेम स्पिन लेबलिंग वाले कौन-कौन से चेंजेस हो रहे हैं, उन्हें मैं पीली कलम से दिखाऊंगा। एक, दो, तीन, चार हो रहे हैं सेम स्पिन लेबलिंग वाले। और मतलब सेम स्पिन लेबलिंग का मतलब क्या है, what is the value of F? F की वैल्यू क्या है भाई, फोर। और जी की वैल्यू क्या होगी, जी की वैल्यू क्या होगी, वन। देखिए ये अपोजिट स्पिन है ना, तो जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन। एफ और जी को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, फाइव। फाइव आपका क्या है, ऑड। अब ऑड आ रहा है तो ये कंपाउंड आपका क्या होगा, नॉन एरोमेटिक। क्या है, नॉन एरोमेटिक, सही है ना? यस, या नॉट एरोमेटिक लिखिएगा इसको, नॉन नहीं लिखना है। समझ गए? आसान था ना एकदम, बहुत ही आसान था, है? बहुत ही आसान था। अगला कंपाउंड करेंगे। अच्छा, बहुत ही आसान था। चलिए ई वाला करके दिखाइए साहब, इसको ही करके दिखाइएगा आप लोग, ठीक है। आइए, इत्थे डबल बॉन्ड, इत्थे डबल बॉन्ड, इत्थे डबल बॉन्ड, इत्थे डबल बॉन्ड, इत्थे डबल बॉन्ड लगा दें, ठीक है जी। यहाँ पे भी लगा दें, गड़बड़ा दिए लग रहा है हम कुछ, आ, ऐसे नहीं लगेगा, पहले किनारे किनारे लगाना चाहिए था।
हमारे पास बची बनी हुई तो थी, कहीं से भी पकड़ लें, ये कॉन्जुगेशन में लगाते चलें, सही है। ये चीज, फिर ये चीज, फिर ये चीज, यहाँ पे ये चीज। चले स्पिन लेबलिंग कर देना, यहीं शुरू कर दें। Alpha beta alpha beta alpha beta alpha beta alpha beta alpha beta alpha और बीटा। नॉन अल्टरनेट है कि अल्टरनेट? अल्टरनेट है। सी टू एक्सिस लगा दें, कहां से लेके जाएंगे? एटलीस्ट दो से जाना चाहिए। अगर ऐसे लेके जाऊंगा तो दो से तो जाएगा नहीं, तो इसके पास क्या रास्ता है कि ये बीच में से जाए एकदम, कम से कम दो से। क्या ये जा कितने से रहा है? चार से। जब आप सी टू एक्सिस लगाओगे तो आप अब काउंट कर लेना, बना लेना। देखो चेंज कौन कौन होगा। बीटा बीटा से चेंज हो जाएगा, अल्फा अल्फा से चेंज हो जाएगा, ये बीटा बीटा से चेंज हो जाएगा, ये अल्फा अल्फा से चेंज हो जाएगा, ये बीटा बीटा से चेंज होगा, ये अल्फा अल्फा से चेंज होगा। तो ये सब के लिए क्या है? What is the value of F? Six है ना, और जी की वैल्यू क्या होगी? जीरो। क्या आएगा? सिक्स। सिक्स कैसा नंबर है? इवन। तो ये क्या होगा? एरोमेटिक। समझ में आया? आप लगा लेना सी टू एक्सिस, लग गई ना, लग गई है सबकी सी टू एक्सिस। बना लिए थे ना दूसरा वाला स्ट्रक्चर, मैंने नहीं बनाया, बना देते हैं, नहीं तो कहोगे कि पता नहीं कैसे बनेगा, मुझे बनाने तो नहीं आया। अरे भाई ऑनलाइन वालों का क्या भरोसा, वो मुंह में दही लेके बैठते हैं, बोलते नहीं है बेचारे, बस खाली उन्हें आता सब कुछ है। देखिए ये वाला डबल बॉन्ड यहीं पे रहेगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं आएगा। ये यहाँ चला जाएगा और ये यहाँ चला आएगा, है ना, ये यहाँ, ये यहाँ, ये कहाँ चला जाएगा? यहाँ। और ये वाला भी कहाँ चला जाएगा? यहाँ। और ये भाई साहब कहाँ आ जाएंगे? यहाँ। ये कहाँ चले जाएंगे? यहाँ। और ये यहाँ।
यही लगेगा ना, सी टू एक्सेस लगा के बनेगा, सही है। फिर आप देख लेना, ये अल्फा तो यहीं पे रहेगा और ये बीटा भी क्या रहेगा, यहीं पे रहेगा, बाकी सभी लोग बदल जाएँगे। जैसे सपोज आपके समझने के लिए मैं इधर वालों को क्या कर दूँ, डैश कर दूँ, आपके समझने के लिए कर रहा हूँ। तो इधर क्या आ जाएगा पूरा आपका beta alpha beta alpha beta alpha, और इधर क्या हो जाएगा आपका beta dash alpha dash beta dash alpha dash beta dash alpha dash. समझ गए ना?